अच्छा, RD sharma का हम लोग आ, आ, दो कर कर लिया था, तो आज जो है वो थ्री कर रहे हैं, ठीक है। नंबर थ्री से शुरू हो रहा है। तो इसमें पहले क्वेश्चन में बोला है, तीन नंबर क्वेश्चन में A equal to x such that x natural number. तो एक्स का जो आपका Set हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, नेचुरल नंबर का Set आएगा। तो one two three four dot dot dot, ठीक है। अच्छा, बी जो है वो बोल रहा है टू एन। अच्छा, ये वाला हम लोग शायद NCERT में किया था, फिर से एक बार देख लेते हैं। तो नहीं तो एक एक मिनट, ये कहाँ पर हुआ था NCERT का, NCERT का ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। ये वाला जो क्वेश्चन है ये NCERT का हुआ था, तो ये सेवन नंबर NCERT का है। ये जो क्वेश्चन है ये सेवन नंबर है, ठीक है। ये सेवन नंबर का NCERT का, NCERT, तो ये से, सेवन नंबर का है NCERT में, ठीक है। तो ये और नहीं, नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं, तो ये यार नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट में बोल रहा है ए बोल दिया, बी बोल दिया, सी बोल दिया एंड डी बोल दिया। फाइंड द, अच्छा अभी माइनस का जो बोले थे वो हम लोग कर रहे हैं। तो ए माइनस बी, तो ए क्या हो जाएगा, ये वाला Set ए है, इससे बी जितना एलिमेंट है वो हटा देना है। तो बी में क्या क्या है आपका, बी में है, ये बी में है फोर, तो फोर यहाँ नहीं है, एट है, एट भी नहीं है, बारह, बारह यहाँ पर है, तो बारह यह हटा देना है, ठीक है। बारह को हटाना है, ये बारह हट गया। आ, फिर सोलह बीस, सोलह बीस ये नहीं है, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी का प्रेजेंटेशन, ठीक है। अच्छा, फिर ए माइनस सी बोला, तो ए से सी जितना एलिमेंट है सी का वो निकाल देना है। तो ये पूरा कॉपी कर लिया। फिर अभी सी में क्या क्या है, दो इधर है क्या, आ, दो नहीं है। अच्छा, फोर, फोर भी नहीं है, सिक्स, सिक्स, हाँ सिक्स है, तो सिक्स हटा देते हैं। एट, टेन नहीं है, बारह, बारह भी है, ये हटा देते हैं। फिर चौदह, चौदह नहीं है, सिक्सटीन भी नहीं है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, फिर ए माइनस डी, तो ए से भी डी को हटा देते हैं। ए का एलिमेंट कॉपी कर लिया, फिर यहाँ से बी हटा देना है, तो डी हट डी हटाना है, तो डी में फाइव है, टेन है, फाइव है, टेन है, नहीं है, पंद्रह बीस, पंद्रह बीस, पंद्रह है शुधु, और बाकी कुछ नहीं है। तो ये ऐसे आ गया। तो ऐसे ये आप लोग कर सकते हैं, तो ये आप लोग कर लीजिएगा। बाकी लास्ट का डी हम कर देते हैं फिर से एक बार। आ, आपका ये आ गया बी माइनस डी, तो बी का कॉपी कर लेते हैं, बी आर बी कर लेते हैं, एक मिनट, बी कॉपी हो गया। अभी इससे डी हटा देना है, तो डी क्या क्या है एक बार देख लेते हैं। डी में फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, तो फाइव टेन नहीं है, फिफ्टीन ट्वेंटी, तो ट्वेंटी हट जाएगा यहाँ से, बाकी सब रह जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो पंद्रह नंबर करते हैं। पंद्रह नंबर में अच्छा यहाँ आपको हम लोगों को एक मिनट ये वाला एक बार देख लेते हैं आंसर। पंद्रह का फोर एट ट्वेल्व, हाँ ठीक है। अच्छा फाइव नंबर में क्या बोल रहा है, फाइव नंबर में ये जो दिया है कॉम्प्लीमेंटरी, इसको कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं। तो कॉम्प्लीमेंट क्या है ना, कॉम्प्लीमेंट हम लोग एक बार समझ लेते हैं। ये NCERT का तो नेक्स्ट चैप्टर में है, हम लोग इसमें ही RD sharma का कॉपी कर लिए थे। तो कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, कोई भी समझ लीजिए एक अगर Set होता है ए, तो ए में समझ लीजिए ए बी सी दिया हुआ है, ठीक है। और कोई यूनिवर्सल Set है, इसमें A B C D E ये तीन फाइव माने पाँच तो एलिमेंट दिया हुआ है। तो अगर ए कॉम्प्लीमेंट लिखेंगे, ए कॉम्प्लीमेंट ए के माथा माथा में एक तो डैश देना पड़ता है। तो ए कॉम्प्लीमेंट इसको अगर लिखते हैं तो ये क्या आ जाएगा, ए में जितना एलिमेंट है ये छोड़ के यूनिवर्सल Set में जितना एलिमेंट है वो आ जाएगा। मतलब क्या हो जाएगा, ए बी सी नहीं आएगा, बाकी यूनिवर्सल Set में डी ई है तो डी ई यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ये कॉम्प्लीमेंट होता है, माने ये ए में जितना एलिमेंट है वो हटा के यू का लिख देना है, ठीक है, यूनिवर्सल Set का। और एक तो सैंपल दिखा देते हैं आपको। आ, समझ लीजिए यू में दिया हुआ है one two three four five six seven eight ऐसे दिया हुआ है। और कोई भी Set अगर समझ लीजिए बी Set कोई है, इसमें दिया हुआ है फाइव सेवन एट, तो हमको पूछा बी कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए। तो बी कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, जितना बी में है वो बात देखे जितना यूनिवर्सल Set में है वो आ जाएगा। तो five seven eight, five seven eight ये छोड़ के बाकी आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा one two three six, one two three six ये आ जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पर थोड़ा सा दो तीन प्रॉपर्टी है, समझ लीजिए अगर बी बी को यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट करें, मतलब क्या, बी के संग बी कॉम्प्लीमेंट का यूनियन करेंगे तो यूनिवर्सल Set आ जाएगा। कैसे ना, अगर इसमें जो जो एलिमेंट है इसमें वो एलिमेंट नहीं है तो ये दोनों मिला के यूनिवर्सल Set होता है। अगर ये दोनों का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, मतलब दोनों में तो कोई कॉमन नहीं है, ठीक है। तो इस टाइप का दो तीन प्रॉपर्टी है, तो हम लोग करते करते देख लेंगे, ठीक है। अच्छा, ये कॉम्प्लीमेंट था, ठीक है। अच्छा, पहले क्या बोला है, ए कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए, तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, ए में जितना एलिमेंट है बी से यूनिवर्सल से हटा के बाकी दे देना है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ कॉपी भी कर लेते हैं तो ठीक रहेगा। एक्चुअली क्या माइनस ही हो रहा है, ठीक है, ए माइनस माने यूनिवर्सल Set माइनस हो रहा है। तो यहाँ पर आपका आ रहा है कितना, ए वन टू थ्री फोर नहीं है, तो वन हट जाएगा, टू हट जाएगा, थ्री हट जाएगा, फोर हट जाएगा, तो आ जाएगा कितना फाइव से, ठीक है। तो आ जाएगा five six seven eight nine, ठीक है। अच्छा, बी कॉम्प्लीमेंट कैसे आएगा, वैसे ही सेम चीज़, यूनिवर्सल Set पूरा ले लेते हैं, उससे बी का जितना एलिमेंट है वो हटा देंगे। तो बी में क्या क्या है, two four six seven, two four six eight, तो टू हट जाएगा, फोर हट जाएगा, सिक्स हट जाएगा, एट भी हट जाएगा, बाकी ये आ जाएगा। अच्छा, अभी क्या बोल रहा है इसमें, ए इंटरसेक्शन सी, तो पहले तो ए आर सी का इंटरसेक्शन निकालना है, तो ए आर सी का पहले निकाल लेते हैं, ए इंटरसेक्शन सी, तो ए ये वाला है और सी ये वाला है, ये दोनों का इंटरसेक्शन मतलब कॉमन, कॉमन क्या क्या है, थ्री और फोर है, तो थ्री फोर आ गया, ठीक है। अभी इन दोनों का कॉम्प्लीमेंट निकालने बोल रहे हैं, तो कॉम्प्लीमेंट मतलब ये छोड़ के बाकी यूनिवर्सल Set का सब, तो क्या क्या आ जाएगा, तीन और थ्री और फोर छोड़ के, तो थ्री फोर छोड़ के बाकी आ जाएगा one two five, one two five, फिर six seven, six seven eight nine, eight nine आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर नहीं है, बाकी सब आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं, देख लेते हैं एक बार वन टू फाइव, ठीक है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर हम लोग कॉपी कर लिए इसको, तो ऐसे ही হচ্ছে बी आपका बी यूनियन यूनियन करने बोल रहा है ये दोनों का, तो ये बी यूनियन करने से क्या आ जाएगा, आ, इसमें जितना है इसमें ए बी का, ये दोनों का कॉमन भी रहेगा एक्स्ट्रा भी रहेगा। तो चार और चार ही, दो और चार कॉमन है, बाकी कुछ कॉमन नहीं है। तो फाइनली वन टू थ्री फोर आ जाएगा, वन टू थ्री फोर आ गया, टू इधर आ गया, फोर भी आ गया, तो बाकी सिक्स एट यहाँ पर है, तो ये आ जाएगा। अभी इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है, तो कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, ये सब छोड़ के, तो one two three four five नहीं है तो फाइव आ जाएगा, सिक्स है, सेवन नहीं है तो सेवन आ जाएगा, एट है, नाइन, ये हो गया कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। अच्छा इसका देख लेते हैं एक बार, फोर एट सिक्सटीन, अच्छा फोर कौन से बोला इसमें हচ্ছে चार वाला, फाइव सेवन, हाँ ठीक है, फाइव सेवन ठीक है, फाइव सेवन नाइन। अच्छा इसका कैसे होगा, बी माइनस सी पहले निकालते हैं, तो बी माइनस सी क्या आ जाएगा, बी से सी को निकाल देना है, तो बी में जितना है फोर इधर भी है और बाकी कुछ नहीं है, और सिक्स भी है, तो इधर आ गया दो एट, टू और एट आ गया, बाकी इसमें सब आ गया। तो इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है, क्या आ जाएगा, यूनिवर्सल Set से दो और एट को हटा देना है, तो वन टू थ्री करके दो और एट हट जाएगा, तो वन आ गया, थ्री आ गया, फोर आ गया, फाइव आ गया, सिक्स आ गया, सेवन आ गया, एट नहीं रहेगा और फिर नाइन तक ही, तो ये नाइन भी आ जाएगा, तो ये कॉम्प्लीमेंट हो गया, ठीक है। अच्छा देख लेते हैं एक बार, वन टू, ये कितना हो गया, कौन सी वाला, ये फाइव सिक्स वाला, और फाइव वाला देखे नहीं भाई, फाइव एक तो है, एक मिनट पहले सिक्स ही कर लिया, ठीक है कोई बात नहीं, one three four five six seven eight, ठीक है। अच्छा यहाँ पर एक तो है, ये वाला देखा नहीं था, तो ये वाला भी कर लेते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट ए कॉम्प्लीमेंट, माने मतलब क्या हो गया, एक बार ए कॉम्प्लीमेंट का अगर निकालेंगे इसका कॉम्प्लीमेंट, ये देखिए क्या आ रहा है, ए Set है वन टू थ्री फोर, तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, ये चार छोड़ के एलिमेंट चार छोड़ के बाकी आ जाएगा, तो वन टू थ्री फोर बाद देके फाइव सिक्स सेवन एट नाइन आ गया, ठीक है। फिर इसका कॉम्प्लीमेंट मतलब ये छोड़ के बाकी एलिमेंट, मतलब क्या आ गया, ये वाला ही आ जाएगा फिर से, one two three four five four तक ही रहेगा। तो ये बेसिकली क्या हो गया, ए ही हो गया। तो ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए अगर समझ लीजिए कोई भी आपका Set का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, मतलब ए का कॉम्प्लीमेंट ए कैपिटल दीजिए, ए का कॉम्प्लीमेंट अगर निकालते हैं जो आएगा उसको फिर से कॉम्प्लीमेंट करने के लिए कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो बी आ जाएगा, ठीक है। तो बी एक्चुअली दो कॉम्प्लीमेंट करने के बाद सेम ये आपका Set ही आ जाता है, ठीक है। तो ये फाइनली ए आ जाएगा। अच्छा, सिक्स नंबर में क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है यूनिवर्सल Set बोल दिया, ये सब बोले वेरीफाई। अच्छा, ये वेरीफाई करने बोल रहा है, मतलब क्या हो गया, ये L H S R H S करके हम लोग प्रूव करेंगे जस्ट। तो एल एच एस पहले लिखते हैं, ए यूनियन बी निकालना है, तो ए यूनियन बी क्या हो जाएगा, दोनों का, ये दोनों का जो यूनियन है, तो यूनियन क्या आ जाएगा, दो इधर है उधर भी है तो दो आ गया, फिर थ्री भी आ गया, फोर भी आ गया, फाइव सिक्स सेवन एट, तो ये आ गया इसका यूनियन। फिर इसको कॉम्प्लीमेंट निकालना है, इसका ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है, तो ये छोड़ के बाकी सब यूनिवर्सल Set से आ जाएगा। तो वन आपका वन है, इधर वन है, टू तो आ गया, three four five six seven eight आ गया, नाइन, तो ये आ जाएगा, ठीक है। इसका आ जाएगा वन से लेके, ये कौन सी वाला है, वन कॉम्प्लीमेंट कौन सी वाला क्या है मालूम नहीं, तो ये फिर से एक तो कॉपी हो गया क्या, सिक्स का, इसका तो आंसर, ओ ये तो प्रूव करना है, तो ये आंसर कहाँ खोज रहे हैं हम लोग। तो ये आपका वन नाइन आया, तो अभी इसका अगर निकालते हैं आर एच एस का, आर एच एस, तो क्या आ जाएगा ए यूनियन बी, तो यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, ए का कितना है दो तीन चार पाँच छः, तो इसका छोड़ के बाकी one two three four five six seven eight nine, ये आ गया आपका ए कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। फिर इसका intersection B complement, B complement में क्या है दो तीन, तो मतलब वन टू नहीं है, थ्री नहीं है, four five six seven eight nine, ये आ गया। अभी इन दोनों में कॉमन क्या है देखना है, तो एक कॉमन है, बाकी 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 नाइन भी कॉमन है, तो वन एंड नाइन, तो वन कॉमन नाइन, इन दोनों का इंटरसेक्शन कर रहे थे, तो ये ए, ए वन एंड नाइन एलिमेंट आया, इसका भी वन नाइन एलिमेंट आया, तो basically L H S equal to R H S हो गया।
एल एच एस है ना, L H S equal to R H S proved, ठीक है। अच्छा, दूसरा आप लोग कर ले लीजिएगा ये वाला, ठीक है। अच्छा, अभी RD sharma का ही कर रहे हैं, तो इसमें आ, दूसरा आ, ये आपका लेसन है, तो ये एक्सरसाइज नंबर है आपका, बोल देता है एक मिनट, ये एक्सरसाइज नंबर कितना है, ये आपका सिक्स है, वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। एक मिनट, वन पॉइंट सिक्स ही है तो वन पॉइंट सिक्स स्मॉलेस्ट, हाँ ये वाला ही है, ठीक है। अच्छा, इसका देखते हैं क्या है। पहले वाला जो बोल रहा है इसमें बोल रहा है find the smallest set such that A union one and two और एक तो Set दे दिया, इसका यूनियन ये पूछा है, तो स्मॉलेस्ट Set बोला, मतलब क्या हो गया, ए कोई भी Set है उसके संग हम लोग ए के कुछ एलिमेंट होगा उसके संग यूनियन कर रहे हैं वन एंड टू का, तो इसका रिजल्ट आ रहा है क्या, one two three four five nine. तो इसका मतलब क्या हो गया, ये दोनों Set का यूनियन, मतलब जो कॉमन है वो भी लिखा, जो नहीं कॉमन है वो भी लिखा, मतलब क्या हो गया इसमें, माने ये जो Set है इसमें ये एलिमेंट तो रहेगा ही, वन टू तो है, तो ये ए में हो सकता है नहीं भी हो सकता है, बाकी ये सब तो रहेगा। मतलब क्या हो गया, ए आइदर पॉसिबल, माने ए का पॉसिबल होना, माने पॉसिबल मतलब तीनों पॉसिबल हो सकता है, लेकिन हम लोग नॉर्मल अगर करेंगे तो ये दोनों का यूनियन अगर निकलते हैं, ये पूरा Set यूनियन हो सकता है, ए हो सकता है one two three five nine, ये पूरा हो सकता है। तो इसमें से माने ये दोनों का अगर माने ये ए का और ये का इसका अगर यूनियन करेंगे तो इन दोनों में ए भी कॉमन है तो कॉमन आ गया, फिर बाकी एलिमेंट भी आ गया, मतलब ये रिजल्ट ही आएगा, ठीक है। और एक पॉसिबल हो सकता है जो इसमें ये दोनों का, ये तो कॉमन होना चाहिए, अगर नहीं भी होगा तब इसका एलिमेंट है लेकिन इसमें नहीं हो सकता है, समझ लीजिए। तो टू थ्री फाइव नाइन ये भी हो सकता है, मतलब इधर से वन कॉमन, माने ये कॉमन नहीं है वन, तो वन भी आ गया, दो कॉमन है बाकी दो, और ये तीन कॉमन इसके इससे आ गया, तो ये भी हो सकता है पॉसिबल, ठीक है। बाकी आपका अगर और एक पॉसिबल हो सकता है, वन टू दे दिया तो वन टू छोड़ के बाकी तीन फाइव और नाइन ये हो सकता है, ये और ये दोनों का यूनियन भी ए आएगा, तो यहाँ पर तीन ऑप्शन हो सकता है, तो तीन में स्मॉलेस्ट क्या है, ये वाला है, तो फाइनली यही हमको आंसर आएगा, ठीक है, इसका यही आंसर आएगा, ठीक है। तो ए इक्वल टू ये आ गया, ठीक है। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं। जब दो नंबर में बोला है लेट ए बी सी, ये तीन आपका Set दे दिया, वेरीफाई द फॉलोइंग आइडेंटिटी आइडेंटिटीज। तो ये आइडेंटिटीज है, मतलब इस टाइप का होने से ये हो सकता है, ठीक है। माने ये आइडेंटिटीज मतलब ये फॉर्मूला है। ये अगर A union B intersection C होगा तो हम लोग ऐसे कर सकते हैं, ए और बी को यूनियन करेंगे और ए और सी को भी यूनियन करेंगे, दोनों का इंटरसेक्शन करेंगे, एक ही रिजल्ट आएगा। तो ये दिखाने के लिए ये, ये एलिमेंट दे दिया, इसके थ्रू हम लोगों को ये प्रूव करना है। माने ये एक तो फॉर्मूला ही है, ठीक है। ये आप लोगों के पास आपके किताब में है तो ये देख लीजिएगा, ये फॉर्मूला ही है। तो ये हम लोग को प्रूव करना है थ्रू this Set, ठीक है। तो ये क्या हो गया, पहले बी यूनियन इंटर यूनियन ये इंटरसेक्शन सी कर देते हैं, तो बी इंटरसेक्शन सी, तो ये दोनों का कॉमन क्या है, ये दोनों का बी और सी का कॉमन है क्या, फाइव है और सिक्स भी है, तो फाइव और सिक्स आ गया, ठीक है। अभी इस इसका ए के संग यूनियन करना है, ठीक है। तो एक यहाँ पर नीचे ही लिख देता है A union B intersection C, तो ए क्या हो गया, ये ये वाला हो गया, मतलब वन टू फोर फाइव, इसके संग यूनियन करना है किसका, फाइव और सिक्स का, तो क्या आ जाएगा, वन टू तो रहेगा ही, वन टू फोर भी आ जाएगा, फाइव वन टाइम आएगा, दो दो से एक ही आएगा, सिक्स आ जाएगा। तो ये इसका एल एच एस का वैल्यू हो गया। तो आर एच एस एक बार निकाल लेते हैं यहाँ से, आर एच एस, तो क्या आ जाएगा आपका, ए यूनियन बी करना है पहले, तो ए यूनियन बी करते हैं। तो ए और बी में क्या कॉमन है, एक्स्ट्रा भी है, सभी लेना है। तो ए और बी में क्या है, वन टू टू है, इसमें भी, इसमें फाइव है, तो आ जाएगा one two three four five six, ये आ जाएगा। और आपका और एक तो बोला ए यूनियन बी, तो ए यूनियन सी, तो ए यूनियन सी से क्या क्या आएगा कॉमन, वन आ जाएगा, टू आ जाएगा, थ्री नहीं है, फोर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, सिक्स है, सेवन भी आ जाएगा। तो ये दोनों का इंटरसेक्शन पूछा, इंटरसेक्शन करने बोला है ये दोनों का, तो क्या आ जाएगा, A union B intersection A union C, तो क्या आ जाएगा, ये दोनों में कॉमन क्या है, तो वन कॉमन है तो वन आ गया, टू टू भी आ गया, थ्री नहीं है फोर आ गया, फाइव आ गया, सिक्स आ गया, सेवन नहीं है, तो आ जाएगा ये वाला। तो एक बार दोनों को एक बार प्रूव कर लीजिए, ये इसमें और इसमें दोनों सेम एलिमेंट है क्या, one two four five six same element है, तो L H S equal to R H S हो गया, ठीक है, प्रूव्ड हो गया।
अच्छा, बाकी एक ठो है वो आप लोग कर लीजिएगा, ये वाला भी आप लोग कर लीजिएगा। तो हम एक बार एक ठो और एक ठो कर देते हैं, इसमें एल एच एस देके इसका एक बार देख लेते हैं, इसका भी L H S R R H S ये लास्ट एक ठो है, ये कर देते हैं। ए ये वाला ही करते हैं फाइव का, और नहीं तो लास्ट वाला करते हैं सिक्स का, ठीक है। तो ये बोला बी डेल्टा सी, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब B minus C inter union C minus A, मतलब क्या हो गया, एक तो ये फॉर्मूला है, मतलब बी डेल्टा सी करने से हमको पहले बी माइनस सी निकालना है, उसके बाद इसको यूनियन करना है किसके संग, दोनों का डिफरेंस, मतलब दो डिफरेंस जो है माने बी माइनस सी और सी माइनस बी, ये जो डिफरेंस आएगा इन दोनों का यूनियन करना है तो ए डेल्टा बी डेल्टा सी आएगा। तो पहले हम लोग तो बी माइनस सी कर लेते हैं, तो यहाँ पर आ, कौन सी वाला बी माइनस सी करना है, तो बी और सी को पहले डिफरेंस करते हैं, तो बी माइनस सी क्या आ जाएगा, बी माइनस सी क्या आ जाएगा, बी से जितना एलिमेंट है सी से हट जाएगा, साथ सी में आपका चार पाँच हट जाएगा यहाँ से और सिक्स हट जाएगा, तो आ जाएगा हच्चे दो और सिक्स हट जाएगा, दो तीन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, और सी माइनस बी जब करेंगे उल्टा करेंगे तब क्या आ जाएगा, यहाँ पर फाइव सिक्स तो है तो फोर और सेवन आ जाएगा, फोर और सेवन आ जाएगा। ये दोनों का अगर यूनियन करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर यूनियन का सिंबल दे दिया, तो दो चार इसमें कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, मतलब सभी आ जाएगा। तो three four four three two three four four six, ये चार एलिमेंट ही आ जाएगा। तो ये इसका डेल्टा हो गया, ठीक है। अच्छा, इसके संग बोल रहा है इंटरसेक्शन ए करने के लिए, तो इसके संग इंटरसेक्शन ए है, तो एक बार यहाँ पर ये लिख लेते हैं इंटरसेक्शन बी डेल्टा सी, तो ए क्या आ जाएगा, ए वाला है वन टू फोर, मतलब एक बार कर देते हैं यहाँ पर दोनों का इंटरसेक्शन, तो ये इसमें और इसमें ये दोनों में क्या कॉमन है, इंटरसेक्शन है, ठीक है। तो कॉमन क्या है, टू है, फोर है और कुछ नहीं है, टू फोर, तो ये टू फोर आ गया। अच्छा, ये सेम चीज़ यहाँ करने बोल रहे हैं, तो ये दोनों का यूनियन निकलना है पहले, तो दोनों का इंटरसेक्शन निकलना है, तो ए बी का इंटरसेक्शन क्या हो जाएगा, कॉमन क्या है, इसमें दो है, इधर फाइव है, दो फाइव, टू फाइव आ गया इसमें, आ, डेल्टा ए इंटरसेक्शन सी, तो ए और सी का क्या है कॉमन, आपका फोर है और फाइव है, तो फोर फाइव इधर आ गया, ठीक है। तो इन दोनों का डेल्टा निकालने बोल रहे हैं, मतलब ये दोनों का एक बार माइनस, एक बार दूसरा माने इसमें से इसको माइनस, फिर इसमें से इसको माइनस, उसका यूनियन, तो क्या आ जाएगा, ये दोनों का माइनस, तो ये दोनों का माइनस करने के लिए आ, दो यहाँ से फाइव हट जाएगा तो दो पड़ा रहेगा, पहले में दो पड़ा रहा, फिर इसका यूनियन, फिर दो इससे ये माइनस कर रहे हैं, मतलब फोर पड़ा रहेगा, तो इन दोनों का यूनियन क्या हो जाएगा, टू फोर, तो ये इधर भी टू फोर है, इधर भी टू फोर है, तो ये सेम हो गया, तो ये वाला प्रूव हो गया, A union intersection B delta C equal to A union intersection B delta A intersection C, ठीक है, ये प्रूव्ड हो गया। अच्छा चलो तीन नंबर में चलते हैं। थ्री नंबर में बोल रहा है यूज यूनिवर्सल Set ए दे दिया, universal set A is universal set A B बोल दिया, प्रूव that, ये एक ही चीज़ प्रूव करने बोल रहा है, तो ये नेक्स्ट वाला ही कर देते हैं, ये वाला आप लोग कर दीजिएगा। ए union intersection बी, तो ए और बी का इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा, कॉमन क्या क्या है, थ्री और कॉमन तो कुछ ही नहीं है ना, सेवन है। अच्छा इसका कॉम्प्लीमेंट तो क्या आ जाएगा, सेवन से सेवन छोड़ के तो दो तीन पाँच नाइन, दो तीन पाँच नाइन। अच्छा अभी ए इन, ये आपका इंटरसेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, ए में तीन सात है तो तीन सात छोड़ के, तीन और सात छोड़ के दो पाँच नाइन, दो फाइव नाइन। और बी का क्या आ जाएगा, बी का है two five seven nine, two five seven nine, तो ओनली थ्री आ जाएगा। इन दोनों का यूनियन बोल रहा है, तो A union A complement union B complement, तो ये तीनों में कुछ कॉमन नहीं है, मतलब सभी आ जाएगा, दो तीन फाइव नाइन, तो ये और ये इक्वल है, तो यही प्रूव हो गया है। एल एच एस इधर ये, ये वाला एल एच एस दे दीजिएगा और ये आर एच एस दे दीजिएगा, तो L H S equal to L H S equal to R H S proved. अच्छा इसके बाद जो है वो वाला सेक्शन नहीं कर रहे हैं, मतलब ये वाला जॉइंट के लिए है, तो ये हम लोग इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये वाला हम लोग नहीं कर रहे हैं, ओनली एच एस में जितना आएगा, जितना आ सकता है, जितना तक उतना, ये लेवल टू का है, ठीक है। Okay, thank you.